First of all good morning to all of you. तो अपन देखते हैं lecture number nine moment distribution method. ये हमारी नेक्स्ट यूनिट है, यूनिट नंबर फोर। तो मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड एक काइंड ऑफ मेथड है। ये किसका बाइफर्केशन, हमारे डिस्प्लेसमेंट मेथड का ही एक एग्जाम्पल है। तो मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड हमारे कौन सी कैटेगरी में आता है, हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी लास्ट यूनिट में। क्या था हमारा डिस्प्लेसमेंट मेथड या स्टिफनेस मेथड या इक्विलिब्रियम मेथड। उसमें हमारे हमने तीन चार लिखे थे, Carney's method, moment distribution method और stiffness matrix method, slope deflection method. ये चार पांच मेथड थे। तो उनमें से हमारा एक मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है। इस मेथड पर क्या है, कुछ क्वेश्चंस इस तरह से आते हैं हमारे कि उन क्वेश्चंस को ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस आते हैं कुछ, तो इसलिए मैं इस मेथड को यहाँ पर प्रेफर कर रहा हूँ आपको, ठीक है ना। तो ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चंस को मैं देखता हूँ। सबसे पहले अपन करते हैं इसके अंदर, देखो इसमें कुछ चीज़ें होती हैं, उन टर्म्स को अपन पढ़ते हैं। सबसे पहली पहली टर्म जो आती है वो कौन सी आती है इसके अंदर, कैरी ओवर मोमेंट। सबसे पहली टर्म जो आती है हमारी वो क्या आती है, कैरी ओवर। मतलब अगर कोई भी क्वेश्चन है कन्वेंशनल, इस तरीके का क्वेश्चन है, ठीक है, और इस तरीके के क्वेश्चन में आपको ये लोड दे रखा है कुछ भी, और फिर आपसे कह रहा है कि भाई इसका आप ज्ञात कीजिए, लोड दे दिया दस किलो न्यूटन, डायरेक्ट बोल देगा analyse the frame shown in figure. Question आता है कन्वेंशनल में, ये मेंस एग्जाम में ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। ये एनालाइज करो। एनालाइज का मतलब क्या है, एनालाइज का मतलब भैया इसकी रिएक्शन निकालो, शियर फोर्स निकालो, सॉरी बेंडिंग मोमेंट निकालो, फिक्स्ड एंड मोमेंट निकालो, ये चार चीज़ निकालो, ठीक है। ये चार चीज़ें जो हम निकालते हैं तो हम मेथड कौन सा यूज करें, मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड। इस मेथड का सबसे पहला जो स्टेप होता है वो क्या होता है कि जितने भी हमारे जॉइंट हैं, एक जॉइंट हुआ, दो जॉइंट या और भी आगे कोई हो, तो उन सभी जॉइंट पर हम जो भी मोमेंट अप्लाइड है उसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। और फिर क्या करते हैं, उस हम एक रफ रफ आइडिया मानकर चलते हैं, रफ आइडिया। जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, ये भाई सारे जॉइंट रिजिड होते हैं, मोटा मोटा आइडिया बता रहा हूँ आपको। ये जॉइंट रिजिड है, ये ये वाला जॉइंट भी रिजिड है। रिजिड का मतलब क्या है, हम इसको फिक्स्ड मान सकते हैं। क्या मान सकते हैं, फिक्स्ड बीम। और फिक्स्ड बीम के सेंटर पर क्या लगा हुआ है, टेन किलो न्यूटन। तो मुझे इस पूरे फ्रेम के अंदर इन सभी जॉइंट पर, सभी रिजिड जॉइंट पर मुझे मोमेंट कैलकुलेट करना है। तो मोमेंट को कैलकुलेट कैसे करेंगे कि मैं रिजिड जॉइंट को क्या मान लूंगा, फिक्स्ड एंड मान लूंगा। मान मान रहा हूं, क्यों मान रहा हूं, ताकि मुझे एक मोटा मोटा आइडिया मिल जाए कि लगभग अप्रोक्सीमेट वैल्यू कितनी होगी यहां पर मोमेंट की। और फिक्स्ड बीम जो होती है उसके सेंटर पर अगर कोई लोड लगता है उसके कारण मोमेंट की वैल्यू मेरे को मालूम है कितनी होती है। तो वो जो मेरी मोमेंट की वैल्यू है वो मुझे मालूम है, डब्ल्यू एल बाई एट जो भी है सेंटर पर डब्ल्यू एल बाई, तो अपन को ये वाली वैल्यू पता है कि भाई इसके फिक्स्ड एंड मोमेंट की वैल्यू इतनी होती है। मान लो फिक्स्ड एंड मोमेंट की वैल्यू कितनी आई, एट किलो न्यूटन मीटर आई, ठीक है। तो ये तो किसकी थी, इसका मतलब इसके जॉइंट पर क्या एट किलोमीटर का मोमेंट लग रहा है, इस लोड के कारण एट किलोमीटर मीटर का मोमेंट लग रहा है क्या? बिल्कुल गलत। ये तो हमने क्या है, इसको रिजिड जॉइंट है इसलिए हमने फिक्स्ड मान लिया, और फिक्स्ड एंड अगर ये होता तो इतना मोमेंट होता। लेकिन हमें एक आइडिया मिल चुका है कि भाई यहाँ पर जो मोमेंट की वैल्यू वो आठ के आसपास होगी, क्योंकि रिजिड और फिक्स में थोड़ा बहुत ही डिफरेंस होता है। तो मुझे ये तो पता चल चुका कि इसकी यहाँ पर जो फिक्स्ड है, जो भी मोमेंट आएगा उसकी वैल्यू आठ के आसपास होगी। एग्जैक्ट वैल्यू मैं कैसे ज्ञात करूंगा, तो मैं क्या करता हूं, उस मोमेंट को जो मैंने इसको मान करके ज्ञात किया ना, फिक्स्ड एंड मानकर मैंने ज्ञात किया है, उस मोमेंट को मैं तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करता हूं। जैसे यहां पर क्या फिक्स्ड एंड है तो इसका कितना पार्ट इस मोमेंट का कितना पार्ट यहां पर जाएगा, इस मोमेंट का कितना यहाँ पर जाएगा, इस मोमेंट का कितना यहाँ पर जाएगा। इस तरह से अपन डिस्ट्रीब्यूट करते जाते हैं और फाइनली अपन एक करेक्ट वैल्यू पर पहुंचते हैं धीरे धीरे कि भाई यहाँ पर एग्जैक्ट कितना मोमेंट लगेगा। तो यहाँ पर क्या है, एंड पर ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, इसका हाफ यहाँ पर जाएगा, फिर इसका हाफ कुछ यहाँ पर जाएगा, ऐसे आपस में जाते रहते हैं और एक पॉइंट डबल जीरो वैल्यू तक अगर वैल्यू सेम आती तो फिर हम कहते हैं भाई अब हमारा एग्जैक्ट आंसर आ चुका है। तो यहाँ पर इस तरह से मोमेंट का डिस्ट्रीब्यूशन करके अपन मोमेंट्स को ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या आई कि हमें ये कैसे पता चलेगा भाई आठ किलोमीटर मीटर इस जॉइंट पर लग रहा है तो इस आठ किलोमीटर मीटर का कितना भाग तो इसमें जा रहा है, इस वाले मेंबर में कितना पार्ट इस मेंबर में जा रहा है, कितना पार्ट इस मेंबर में जा रहा है। तो उसको अपन कैसे ज्ञात करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के द्वारा। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर वो फैक्टर जो मोमेंट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, इस मोमेंट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, उस फैक्टर को वो क्या बोलेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन। वो कैसे ज्ञात करेंगे, वो अपन ज्ञात करते हैं स्टिफनेस, रिलेटिव स्टिफनेस की सहायता से, मतलब के की सहायता। अब ये के क्या होता है, के को समझने के लिए अपन को पढ़ना होगा स्टिफनेस फैक्टर, और स्टिफनेस फैक्टर को समझने के लिए हमको देखना होगा carry over moment, carry over factor. तो ये चार पांच टर्म होती हैं जिनके बाद में ही अपन ज्ञात कर पाएंगे कि कितना मोमेंट इसमें ट्रांसफर हो रहा है, कितना इसमें, कितना इसमें, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर को अपन तभी ज्ञात कर पाएंगे। तो सबसे पहला जो स्टेप होता है इस वाले मेथड में वो यही होता है कि हम सबसे पहले जितने भी जॉइंट हों सभी जॉइंट का कैरी ओवर मोमेंट ज्ञात करें, carry over factor, distribution factor ज्ञात करना होता है सबसे पहला वाला स्टेप। जब तक आप अगर क्वेश्चन में मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड है ना, तो सबसे पहले बस डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकालने लग जाएंगे हम, मतलब वो तो काउंट, वो तो कैलकुलेट करना ही करना है हमको, उसके बाद के बाकी के स्टेप्स हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर को अपन किस तरह से ज्ञात करेंगे उससे पहले की चीज़ें और सारे पॉइंट अपन वन बाय वन देखते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कैरी ओवर मोमेंट क्या होता है, फिर कैरी ओवर फैक्टर क्या होता है, उसके बाद स्टिफनेस फैक्टर क्या होता है, रिलेटिव स्टिफनेस क्या होती है, और then we will study about distribution factor. ठीक है ना, इन सभी को अपन वन बाय वन पढ़ते हैं और उनको अपन टेबुलेटेड फॉर्म में भी लिखेंगे। तो मैं आपको पहले बताता हूँ कैरी ओवर मोमेंट के बारे में। कैरी ओवर मोमेंट क्या होता है भाई, कोई भी हमारा एंड है ये, ये हमारा एक एंड है, ये हमारा दूसरा एंड है। तो इस वाले एंड पर मैंने क्या किया, एक मोमेंट लगाया 10 किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। तो इस मोमेंट के कारण मैंने लगाया तो इस वाले जॉइंट पर, जब आप इसको यहाँ पर लगाओगे मोमेंट तो कुछ ना कुछ मोमेंट यहाँ पर फिक्स्ड एंड पर डेवलप होगा। क्यों? क्योंकि ये फिक्स्ड एंड है और फिक्स्ड एंड का काम क्या होता है, स्लोप और डिफ्लेक्शन को जीरो करना। अगर ये फिक्स्ड एंड नहीं होता तो क्या होता, आप बताओ इसकी डिफ्लेक्टेड शेप क्या बनेगी। आप जब इसको यूँ घुमाओगे तो इसकी डिफ्लेक्टेड शेप बनेगी, ऐसे बनेगी, मतलब यहाँ पर तो स्लोप आ जाएगी, इस वाले एंड पर ये यूँ नीचे की तरफ आ जाएगा ये, और लेकिन यहाँ पर ये बिल्कुल फिक्स रहेगा। तो यहाँ पर डेल्टा जीरो रहेगा, थीटा भी क्या रहेगी, जीरो फिक्स्ड एंड पर। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि कोई इसको जैसे हमने ये यहाँ पर ऐसे लगाया तो एक मोमेंट नीचे से ऊपर की ओर ऐसे डेवलप हो गया जो बीम को दबा रहा है, और दबाने के कारण डेल्टा थीटा की वैल्यू जीरो है। मतलब ये जो मोमेंट है इसकी एम बोल देता हूँ इसको मैं, यहाँ पर 10 किलोमीटर मीटर लगाने से कुछ ना कुछ मोमेंट यहाँ पर डेवलप हो गया। तो एक एंड पर मोमेंट को लगाने से दूसरे एंड पर कितना मोमेंट डेवलप हुआ है उसको अपन क्या बोलते हैं, कैरी ओवर मोमेंट। तो इसमें अपन क्या देख रहे हैं, एक एंड पर तो मोमेंट लगा रहा हूं और देख रहा हूं कि कितना मोमेंट वहां पर डेवलप हो गया इसके कारण, ठीक है। तो भाई अगर ये फिक्स्ड एंड होता है ना, जब फार, इसकी तीन कंडीशन होती है, कौन कौन सी कंडीशन होती है, when far end is fixed, far मैं लिख ही देता हूं एक मिनट आपको, तीन केस देखेंगे अपन इसमें, far end fixed, far end hinged, cantilever. तो देखिए भाई, मैंने पहला case far end fix, far end fix का मतलब क्या है कि मैं इस वाले जॉइंट पर तो खड़ा हूं और यहां पर मैं मोमेंट लगा रहा हूं, और फार एंड दूसरे एंड को जो दूर में स्थित एंड है उसको मैं देख रहा हूं, ऑब्जर्व कर रहा हूं। तो जब फार एंड देखो दूसरा एंड क्या है, फिक्स्ड है, तो इस केस को अपन क्या बोलेंगे, फार एंड फिक्स्ड। जहां पर लगा रहे हैं उस वाले एंड को नहीं देखना, इस पर तो मैं मोमेंट लगा रहा हूं और दूसरे एंड को देख रहा हूं, ये वाला एंड तो हिंज ही रहेगा, इस ये हिंज है, दूसरा एंड देखा मैंने फिक्स्ड है, तो इसको क्या बोलेंगे, फार एंड फिक्स्ड। ये हिंज है, दूसरा भी हिंज्ड है, तो इसको क्या बोलेंगे, फार एंड हिंज्ड। और इसको क्या बोलेंगे, कैंटिलीवर। इसको फार एंड फिक्स मत बोल देना आप, इसको फार एंड फिक्स मत बोल देना। फार एंड वाली केस कब होगा, जब आप जहां पर मोमेंट लगा रहे हो वो वाला पॉइंट क्या हो, हिंज्ड हो। ये दोनों देखो हिंज्ड है, यहाँ पर हिंज नहीं फ्री है, तो ये तो कैंटिलीवर हो गया सिंपली। और ये केस कौन सा हो गया, far end fix, far end hinge.
पहले वाले केस की बात करते हैं, फार एंड फिक्स्ड है। जब दूसरा एंड हमारा क्या है, फिक्स्ड है, उस वाले केस में जब आपने मोमेंट एम लगाया, एम को लगाने पर आप इस वाले एंड पर कितना पहुंचेगा, इस केस में पहुंचता है कितना, इसका जस्ट हाफ पहुंचता है। आप जितना भी मोमेंट लगाओगे ना उसका हाफ यहाँ पर डेवलप हो जाएगा। तो अगर मैं कहूँ कि फार एंड हिंज वाले केस में कैरी ओवर मोमेंट कितना होता है, तो कितना होता है, एम बाई टू। बात क्लियर है, एम बाई टू होगा ये, तो जितना भी मोमेंट आपने लगाया उसका हाफ हो जाता है, एम बाई टू, एम लगाया तो एम बाई टू। अगर मैं बात करूं फार एंड हिंज्ड की, तो हिंज वाले केस में अगर आप यहाँ पर मोमेंट एम लगाते हो तो यहाँ पर कितना मोमेंट पहुंचेगा, तो आप सोच सकते हो भाई हिंज वाले केस में अगर आप इसको यूं मोमेंट लगाओगे तो ये बीम इस तरह से नीचे रोटेट हो जाएगी यूं, तो ये बीम यहाँ से नहीं है तो बीम कंप्लीट ही रोटेट हो जाएगी भाई। ये जो बीम है ना, ये ऐसे करोगे तो यहाँ स्लोप आएगी, यहाँ स्लोप आएगी नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ तो हिंज है, हिंज पर कोई रोकने वाला तो है नहीं, हिंज पर तो रोटेशन हो ही जाता है, तो थीटा यहाँ पर भी आ गया। जब यहाँ पर रोटेट हो गया इसका मतलब यहाँ पर ये रोकने वाला मोमेंट जैसे यहाँ पर था ऐसे यहाँ पर डेवलप नहीं होगा। इसका मतलब यहाँ पर मोमेंट कितना होता है, जीरो। और ये तो हमको वैसे ही पता है कि हिंज्ड पर मोमेंट की वैल्यू क्या होती है, जीरो। ये आप कहोगे सर यहाँ तो मोमेंट है, अरे ये तो हम लगा रहे हैं और ये डेवलप हुआ है, तो हिंज पर कोई मोमेंट डेवलप नहीं होता। हम लगा तो सकते हैं, ये तो मैंने लगाया है एम, तो यहाँ पर जनरेट कितना होगा, कुछ भी नहीं होगा। आप कितना ही लगा दो यहाँ पर कोई मोमेंट जनरेट नहीं होगा। आप यहाँ से मोमेंट लगाओगे तो ये बीम इस तरह से डिफ्लेक्ट हो जाएगी, स्लोप आ जाएगी यहाँ पे, इसका मतलब कोई मोमेंट डेवलप नहीं हो रहा। तो अगर आपसे पूछे कैरी ओवर मोमेंट कौन से केस में, फार एंड हिंज्ड वाले केस में कितना होता है, तो आप बता सकते हो कैरी ओवर मोमेंट की वैल्यू फार एंड हिंज्ड वाले केस में कितनी होगी, उस केस में होती है इसकी वैल्यू जीरो। ठीक है, अब अगर अपन बात करते हैं तीसरा केस कैंटिलीवर, कि कैंटिलीवर वाले केस में क्या होगा। अगर मैंने कैंटिलीवर वाले केस में एम लगाया है तो इस एम को लगाने पर देखो पहली बात तो आप डायरेक्शन समझिए कि मोमेंट मेरा किस डायरेक्शन में डेवलप होगा। जब तक आपको डायरेक्शंस नहीं पता कर पा रहे हो तब तक आप कुछ नहीं कर सकते स्ट्रक्चरल एनालिसिस में। बहुत बार कंफ्यूज हो जाओगे, माइनस की जगह प्लस लिख दोगे, प्लस की जगह माइनस। कैसे देखेंगे, देखो मोमेंट लग रहा है ऊपर की तरफ ऐसे, तो हमेशा देखो ये देखना, ये ये जो चोटी है ना, ये ये तो इसका आपको कौन सा एंड होगा हमारे एम, ठीक है ना। तो ये इस तरह से लग रहा है, तो आप देखो ये बीम को क्या कर रहा है, बीम को, इसको हमेशा मोमेंट, तो मोमेंट को आपको ऐसे घुमाओगे, अगर ये यूं घूम रहा है ऐसे तो इसको यूं करो, ठीक है। मोमेंट अगर कैसे घूम रहा है इस तरह से, तो मोमेंट कैसे करो, इस वाले अंगूठे को ऐसे करो जिस डायरेक्शन में। अगर मोमेंट ऐसे लगता तो इसको यूं करो, बस इतना करना है आपको। अब देखना क्या है, आपको दो चीज़ देखनी है। क्या चीज़ देखनी है कि जो मेरा ये है, ये चुटकी उंगली, लिटिल फिंगर, ये तो होनी चाहिए एंड पर, ठीक है। फिर आप देखिए ये एंड पर, एंड वाले पॉइंट को ये क्या कर रही है, ये उठा रही है या फिर दबा रही है। तो आपने देखा चुटकी उंगली एंड वाले पॉइंट पर अगर मैं इसको पुट करता हूँ और ऐसे घुमाता हूँ तो ये ऊपर उठा रही है, उठाएगी ऊपर, ऊपर ये इसको उठा रही है, इसका मतलब इसकी शेप कैसी बनेगी, डिफ्लेक्टेड ऊपर की तरफ बनेगी। लेकिन एंड पर डिफ्लेक्शन होगा क्या? एंड पर तो नहीं होगा, ये ऐसे होगा, यहाँ तो नहीं होगा। यहाँ क्यों नहीं होगा? क्योंकि फिक्स्ड एंड है। तो यहाँ पर डिफ्लेक्शन जीरो कब होगा? जब आप ऊपर से मोमेंट लगाओगे या फिर नीचे से लगाओगे? जब हम ऊपर से लगाएंगे ऐसे, तभी तो ये जीरो होगा, नहीं तो ये तो उठ जाता पूरा। इसका मतलब इस वाले केस में जो डायरेक्शन आएगी मोमेंट की कैसे आएगी, ऐसे आएगी। आपने मोमेंट लगाया था ऐसे और डायरेक्शन आई ऐसे। इस तरह से अपन डायरेक्शन को देखेंगे। डिफ्लेक्शन शेप कैसे देखेंगे वो मैंने आपको बता दिया। इस तरह से देखना है आपको, एंड पर इसको पुट कर दो तो आप देखो कि ऊपर उठा रहा है कि नीचे गिरा रहा है। अगर ये मोमेंट हमारा यूं लगता और अगर ये यूं लगेगा तो आप ऐसे घुमाओगे तो आपने देखा चुटकी उंगली इस एंड को नीचे की तरफ दबा रही है, मतलब शेप नीचे की तरफ बनेगी। तो मोमेंट कैसे डेवलप होगा, ऐसे। तो पहले तो आप डिफ्लेक्टेड शेप देखो, उसके बाद फिर आप देखो कि ये जीरो कब होगा, ऐसे घुमाऊं तब होगा या ऐसे। इस तरह से आप डिफ्लेक्टेड शेप और मोमेंट की डायरेक्शन का पता कर सकते हो, ठीक है ना। दो चार सेकंड लगते हैं बस पता करने में, गलत गलती नहीं होगी लेकिन आपसे कभी। तो आपने इस केस में जब आप एम लगाओगे तो आप देखो पहले वाले केस में यहाँ पर हिंज था, तो जितना आपने मोमेंट यहाँ लगाया उसका कुछ पार्ट यहाँ पर पहुँचा है, क्योंकि कुछ पार्ट तो यहीं पर रह जाएगा क्योंकि ये भी तो सपोर्ट है। इस वाले में तो जितना लगाया यहाँ कुछ भी नहीं पहुँचा क्योंकि हिंज है। इस केस में आप जितना लगा रहे हो यहाँ तो कोई सपोर्ट है ही नहीं, सिंगल सपोर्ट यही है, तो जितना लगाओगे उतना का उतना मोमेंट यहाँ पर डेवलप है, क्योंकि एक्शन बराबर रिएक्शन, ठीक है ना। तो जितना एम आपने लगाया उतना का उतना यहाँ डेवलप हो गया। लेकिन समस्या क्या हो गई, समस्या कुछ नहीं हुई, आपने जिस डायरेक्शन में ये लगाया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में ये डेवलप होगा। तो आपने देखो एम की डायरेक्शन क्या थी इसमें, एंटी क्लॉकवाइज, और ये कैसा डेवलप हुआ है, क्लॉकवाइज। तो अगर आप इस केस में बोलते हैं अपन के कैरी ओवर मोमेंट कितना डेवलप होगा, तो आप क्या बोलोगे, अगर आप ऑप्शन मिलते हैं तो ए बी सी डी, कि इस केस में कैरी ओवर मोमेंट कितना होता है, M by two, M minus M zero. M by two तो होता नहीं है। अब दूसरा ऑप्शन देख के लगा देंगे भाई एम, एम होता था कैंटिलीवर में, बिल्कुल गलत है। अगर इस तरह से ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन में अपन को डायरेक्शन थोड़ी ना दिख रही है, डायरेक्शन तो मैंने इसमें दिखा रखी है आपको, ठीक है। अपना आंसर क्या आएगा, माइनस एम। क्यों? क्योंकि एम मोमेंट डेवलप होता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन, जो अप्लाइड है उसके अपोजिट डायरेक्शन में होता है। अपोजिट डायरेक्शन के लिए अपन नेगेटिव दिखाते हैं। नेगेटिव का मतलब क्या है, जो एम लगाया है उसके अपोजिट, तो माइनस एम हो गया है। बात क्लियर है कि नहीं? लेकिन ध्यान रखना, अगर आप ऐसे डायग्राम में दिखा रहे हो तब तो मैं इसको एम दिखाऊंगा प्लस का, और डायरेक्शन दिखा दी मैंने एग्जैक्ट एग्जैक्ट डायरेक्शन क्या दिखा दी? ऐसे कि अब अपन को साफ साफ दिख रहा है कि एम डेवलप हो रहा है अपोजिट डायरेक्शन में। तो आप अगर दिखाओगे डायग्राम में तब तो ऐसे दिखाओगे प्लस एम और डायरेक्शन दिखा दी। जब आप ये डायग्राम दिखा पा रहे हो तो आप अपोजिट डायरेक्शन कैसे बताओगे? नेगेटिव एम, नेगेटिव का मतलब अप्लाइड के अपोजिट डायरेक्शन में। दोनों बात क्लियर है। अब आप देख लेना ऑप्शन इसके रूप में है या इसके रूप में, ऐसे रूप में तो माइनस एम ही लगाएंगे हमेशा। तो अपने कैरी ओवर मोमेंट के तीनों तीनों पॉइंट अपन क्लियर करते हैं। कैरी ओवर मोमेंट का मतलब क्या होता है कि जितना आपने मोमेंट एक एंड पर लगाया है उसका कितना मोमेंट, कितना मोमेंट की वैल्यू दूसरे एंड पर जनरेट हुई है, उसको अपन क्या बोलेंगे, कितना मोमेंट पहुंचा है उसको अपन क्या बोलेंगे, कैरी ओवर मोमेंट। दूसरे एंड को देखते हैं, इसमें क्या करते हैं, यहाँ पर हमने मोमेंट लगाया और दूसरे एंड को देख रहे हैं, फार एंड पर मोमेंट को देखते हैं। तीन केस होते हैं, फार एंड फिक्स्ड तो हाफ पहुंचता है M by two, far end hinged कुछ नहीं पहुंचता, कैंटिलीवर में पूरा का पूरा पहुंचता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन। इसमें देखो डायरेक्शन सेम है, इसमें आपने ऐसे लगाया एंटी क्लॉकवाइज, ये भी एंटी क्लॉकवाइज डेवलप हुआ। अगर आप इसमें क्लॉकवाइज लगाते तो ये भी क्लॉकवाइज डेवलप होता ऑटोमेटिकली, ठीक है ना। इसमें तो कोई मतलब ही नहीं है नेगेटिव पॉजिटिव का। तो इस तरह से ये बात होती है कैरी ओवर मोमेंट की। ऐसे ही अगला पॉइंट जो आता है हमारा दूसरा, वो आता है carry over factor, C O F, ठीक है। ये दोनों एक ही चीज़ होती है, कोई डिफरेंस नहीं है। क्या डिफरेंस है, बस मैं कहूँ आपसे कि एक आदमी का वेट है साठ किलोग्राम, तो उसके हाफ जो है वो तीस किलोग्राम है, ठीक है। तो दूसरे आदमी का वेट है तीस किलोग्राम, इसका साठ है, तो या तो मैं कह दूँ कि भाई ये इसका एक बटे दो है या फिर हाफ, एक ही बात है ना। तीस किलोग्राम बोले चाहे अपन हाफ बोले उसका बात तो एक ही, या तो मैं कहूँ कि इसका वेट कितना है तीस किलोग्राम, या मैं उसको यूँ भी तो कह सकता हूँ कि हाफ है, हाफ तो एक ही बात। तो वो जो तीस किलोग्राम है वो साठ किलोग्राम का कितना पार्ट है, एक बटे दो भागी तो हुआ, साठ का कितना भाग हुआ, साठ का एक बटे दो पार्ट, एक बटे दो भाग कितना हुआ तीस किलोग्राम। तो तीस किलोग्राम बोलूँ या मैं कहूँ हाफ है किसका, इसका, तो दोनों का मतलब एक है। फैक्टर देखो ना, कैरी ओवर फैक्टर, फैक्टर का मतलब होता है गुणांक, कि हम इस मोमेंट को किस गुणांक से गुणा करें कि हमको इस वाले एंड पर मोमेंट प्राप्त हो जाए, ठीक है। तो मैं इसको किससे गुणा करूंगा, एक बटे दो से, क्योंकि इस वाले केस में कितना होता है इस पर हाफ ही तो होता है, तो एम बाई टू हो गया। इस वाले केस में कितना होता है जीरो, इस वाले केस में कितना होगा माइनस वन, ठीक है ना। तो कैरी ओवर फैक्टर क्या हुआ, ये वो गुणांक होता है जिसको अगर मैं अप्लाइड मोमेंट से गुणा कर दूंगा तो दूसरे एंड पर मेरे को कैरी ओवर मोमेंट प्राप्त हो जाएगा। या फिर मैं कहूँ कि किसी एंड पर अप्लाइड मोमेंट का कितना पार्ट इस एंड पर पहुंचा है, उस पार्ट को, उस भाग को ही अपन क्या बोलते हैं, कैरी ओवर फैक्टर। तो दोनों एक ही चीज़ थी। तो पहले अपन कैरी ओवर मोमेंट और कैरी ओवर फैक्टर के बारे में लिख लेते हैं। अपन को ये चीज़ अभी नहीं लिखनी क्योंकि मैं इन तीनों केसेस को एक टेबल में बना दूंगा और उस टेबल को आप एच डी उतार लेना तो आपको याद रखने में सुविधा होगी। तो पहले मैं आपको बात करता हूँ कैरी ओवर मोमेंट की, फिर कैरी ओवर फैक्टर की। इनकी अपन डेफिनेशन डेफिनेशन लिखेंगे अभी केवल, ठीक है ना। और एक चीज़ ध्यान रखनी, जब अपन carry over moment carry over factor की बात कर रहे हैं तो इन दोनों ही केसेस में अपना जो, इन दोनों ही केसेस में कैरी ओवर मोमेंट और कैरी ओवर फैक्टर वाले केस में जिस एंड पर अपन लगा रहे हैं, अप्लाइड कर रहे हैं, उसके अपोजिट एंड पर देख रहे हैं, ठीक है ना। तो इसमें मैं लिखता हूं पहले, यह है कॉमा बीम के एक एंड पर अप्लाइड मोमेंट के कारण दूसरे एंड पर पहुंचे मोमेंट की वैल्यू होती है। वैल्यू को दर्शाता लिखते हैं, वैल्यू को दर्शाता है, ठीक है ना। तो आपने एक एंड पर मोमेंट लगाया है, दूसरे एंड पर कितना पहुंचा है, वही हमारा क्या होता है, कैरी ओवर मोमेंट। दूसरी अगर हम बात करते हैं कैरी ओवर फैक्टर की, यह बीम के एक एंड पर अप्लाइड मोमेंट के कारण दूसरे एंड पर पहुंचे मोमेंट के पार्ट को दर्शाता है कि भाई बीम के एक एंड पर अप्लाइड मोमेंट के कारण दूसरे एंड पर पहुँचे मोमेंट के पार्ट, कि आपने एक एंड पर कितना मोमेंट लगाया उसका कितना भाग, कितना पार्ट दूसरे पर पहुँचा है, उसको अपन कैसे दर्शाते हैं, कैरी ओवर फैक्टर के द्वारा। तो ये दो पॉइंट अपने हो चुके हैं। अपन तीसरा पॉइंट देखते हैं, स्टिफनेस फैक्टर। स्टिफनेस फैक्टर क्या होता है उसके बारे में भी समझ लेते हैं। स्टिफनेस फैक्टर देखो भाई, पहले एक समझ लो आप इसको। ये बीम है, इसके मैं इस वाले एंड पर एक मेरे को मोमेंट लगाऊँगा, ठीक है, एम लगाऊँगा, तो उस मोमेंट के कारण ये बीम क्या होगी, दोनों तरफ से हिंज है या कुछ भी हो सकता है एक तरफ, तो उस मोमेंट के कारण यहाँ पर क्या है, इस तरह डिफ्लेक्शन होगा इसका। तो या, ये इसकी शेप है डिफ्लेक्टेड, यहाँ पर क्या है, स्लोप जनरेट होगी। अब मैं क्या चाह रहा हूँ, मैंने इस यहाँ पर मोमेंट बढ़ाया और स्लोप की वैल्यू कितनी आई, 0.1 रेडियन, 0.2, 0.3। मैं मोमेंट की वैल्यू बढ़ाता जा रहा हूँ, स्लोप बढ़ती जा रही है। मैं मोमेंट की वैल्यू कब तक बढ़ा रहा हूँ कि मेरी स्लोप की वैल्यू क्या हो जाए, थीटा बराबर 1 यूनिट हो जाए। तो जितने मोमेंट पर इसकी वैल्यू यूनिट थी उस मोमेंट को ही अपन क्या बोलते हैं, स्टिफनेस फैक्टर। मान लीजिए 20 किलो न्यूटन मीटर पर जाकर के जब मैंने इस मोमेंट की वैल्यू कितनी कर दी, 20 किलो न्यूटन मीटर। जब मैं इस बीम पर 20 किलो न्यूटन मीटर का मोमेंट अप्लाइड कर रहा हूं, जिस एंड पर, उसी एंड पर मैं स्लोप को देख रहा हूं और स्लोप की वैल्यू कितनी प्राप्त हो रही है, 1। तो इस मोमेंट को अपन क्या बोलेंगे, स्टिफनेस फैक्टर। तो भाई इस बीम का स्टिफनेस फैक्टर क्या है, 20। पूरा नहीं बोलेंगे 20 किलो न्यूटन मीटर, 20। इसका स्टिफनेस फैक्टर क्या है, 20। तो स्टिफनेस फैक्टर का मतलब क्या हुआ कि बीम कितनी ज़्यादा स्टिफ है। भाई जितनी ज़्यादा स्टिफ होगी मोमेंट उतना ही ज़्यादा लगाना पड़ेगा अपन को यूनिट स्लोप के लिए। बहुत ज़्यादा स्टिफ होती है तो यूनिट स्लोप के लिए और लगाना पड़ता है 40 किलोमीटर मीटर, 50 किलोमीटर मीटर। तो कुल मिला के स्टिफनेस फैक्टर क्या होता है, अगर अपन इसको डिफाइन करें कि बीम के किसी एंड पर यूनिट स्लोप डेवलप करने के लिए आवश्यक मोमेंट की वैल्यू, कितना मोमेंट, अ, लगाना पड़ेगा अपन, आवश्यक मोमेंट की वैल्यू क्या कहलाती है, स्टिफनेस फैक्टर कहलाती है। बात क्लियर है? तो स्टिफनेस फैक्टर में अपन क्या देखते हैं, जिस एंड पर मोमेंट लगा रहे हैं उसी एंड पर स्लोप को देख रहे हैं। उसमें क्या कर रहे थे, मोमेंट यहाँ लगा रहे थे, दूसरे वाले एंड पर मोमेंट देख रहे थे। इसमें सेम ही एंड की बात करेंगे दोनों इसमें, ठीक है ना। तो मैं इसके बारे में लिखता हूँ स्टिफनेस फैक्टर के बारे में।
इसके भी तीन केस होते हैं हमारे। कौन कौन से केस होते हैं? एक तो होता है हमारा कौन सा, फार एंड फिक्स होता है। तो जब फार एंड फिक्स होता है ना, तो उस वाले केस में यूनिट आपको डिफ्लेक्स, स्लोप प्रोड्यूस करने के लिए कितना मोमेंट लगाना पड़ेगा, four E I by L. और अगर ये वाली बात होती है कि हमारा दूसरा एंड जो है वो हिंज है, हिंज वाले केस में आपको थीटा बराबर एक लगानी है, तो आप मुझे बताइए, पहला केस तो ये है जिसमें आपको इस वाले एंड पर स्लोप चाहिए यूनिट, दूसरा केस ये यहाँ पर स्लोप चाहिए यूनिट। इस वाले केस में यूनिट स्लोप के लिए आप क्या करोगे, मोमेंट आपने लगाया कितना, four E I by L, कितना मोमेंट लगाना पड़ता है अपन को। अब आप सोचोगे सर ये मोमेंट ये क्या वैल्यू, अरे भाई आप इसका जब यूनिट निकालोगे ना तो ऑटोमेटिकली क्या यूनिट आएगी इसकी, किलो न्यूटन मीटर। ई की यूनिट क्या होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आई की क्या होती है, मीटर की पावर चार, एम एम फोर लिख दो भाई, एक ही बात है। लेंथ की क्या होती है, मीटर होती है, तो मीटर स्क्वायर और मीटर मीटर क्यूब हो गया, क्यूब से ये कैंसिल, तो क्या बचा, न्यूटन मीटर। तो इसकी यूनिट क्या होगी मोमेंट की, तो मतलब आप जब ये वाली चीज़ इस बीम की इन चीज़ों को आप इसमें पुट करोगे, बीम की आप ई पुट कीजिए, I put कीजिए, एल पुट कीजिए, चार से गुणा कीजिए, ऑटोमेटिकली वैल्यू जो भी आएगी बीस किलोमीटर मीटर, वो वैल्यू किसके रूप में आएगी, न्यूटन मीटर, मतलब वो वैल्यू जो आएगी हमारी वो मोमेंट के रूप में आएगी। बात क्लियर है? तो ये जो हमारा मोमेंट होता है ये कौन सा होता है, न्यूटन मीटर, किलोन्यूटन मीटर के रूप में इसकी वैल्यू आती है हमारी। तो ये पहला वाला केस था जब हमारा फार एंड फिक्स था, ठीक है। और दूसरा वाला जो अब आपको दिख रहा है ये जो मोमेंट होता है जो हमने अपना, ये क्या है, इसकी खुद की प्रॉपर्टी होती है, स्टिफनेस फैक्टर, खुद की प्रॉपर्टी के कारण मोमेंट को हम देख रहे हैं। यहाँ पर कहीं लोड आ रहा है क्या, डब्ल्यू एल के अपॉन एट या कुछ भी, कुछ नहीं आ रहा लोड, लोड का मतलब ही नहीं है। स्टिफनेस फैक्टर हर बीम का अपना अपना होता है और किस पर डिपेंड करता है, बीम की प्रॉपर्टी पर, ई पर, आई पर और एल पर। मतलब बीम के क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड कर रहा है, उसकी लेंथ पर डिपेंड कर रहा है और बीम के मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना। इन तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है और अपन इसको निकाल लेते हैं, लोड पर डिपेंड नहीं करता। अब बात आती है दूसरे वाले केस की, कि इस वाले केस में आपको यूनिट स्लोप चाहिए तो मोमेंट जो है वो इससे ज़्यादा लगाना पड़ेगा या कम या इतना ही लगाना पड़ेगा। तो आप अगर सोचेंगे तो मोमेंट की वैल्यू इससे कम लगानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि इस वाले कोई इस वाले केस में तो दूसरे एंड पर क्या है, फिक्स था, बिल्कुल मजबूत इस पर, तो यूनिट रोटेशन के लिए आपको बहुत ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ रही थी। लेकिन इस वाले एंड में तो क्या है, हिंज है, तो आपको यूनिट रोटेशन देना है, तो यहाँ पर क्या है, आपको कम मोमेंट लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मोमेंट की वैल्यू होती है three E I by L. ये वैल्यूज़ ही पूछी जाती है आपसे कि stiffness factor for far end hinged case is given by, तो फार एंड हिंज है तो उस केस में three E I by L होता है, फार एंड फिक्स है तो four E I by L होता है, कैंटिलीवर वाले का गिवन नहीं होता, ठीक है ना। तो ये है, इनको अपन टेबल में बाद में लिखेंगे, फिलहाल मैं इसकी डेफिनेशन लिखता हूँ। तो आपको ये समझ में आया होगा क्या होता है ये।
तो मैं लिखता हूं इसे, यह बीम के एक एंड पर यूनिट रोटेशन मतलब स्लोप उत्पन्न करने के लिए आवश्यक मोमेंट की वैल्यू को दर्शाता है। ठीक है ना, कितना मोमेंट चाहिए वो वैल्यू दर्शाता है। नेक्स्ट जो आता है फोर्थ हमारा, वो आता है रिलेटिव स्टिफनेस। इसको के से डिनोट करते हैं। क्या होती है रिलेटिव स्टिफनेस? क्या होती है भाई कि जो हमारी, ये जो था ना, अब ये तो मैंने आपको एक बीम का केस बताया। अब क्वेश्चन कैसे होते हैं भाई, ये हमारा बना हुआ है क्या, फ्रेम। अब इसमें हर एक मेंबर की अलग अलग रिलेटिव स्टिफनेस, ये निकालो स्टिफनेस फैक्टर, इसका निकाला, इसका निकाला, इसका, सबका निकालेंगे हम अलग अलग। तो हम पर, और सबका क्या करोगे अलग निकालें, four E I by L. E की वैल्यू आप जानते हो दस की पावर पाँच में चलती है, आई की वैल्यू दस की पावर नौ में चलती है भाई, और अपॉन में एल। तो बहुत ज़्यादा कम्बरसम, बहुत ज़्यादा जटिल प्रोसेस हो जाता है कैलकुलेट करना। इसलिए हम क्या है, थ्री जो four E I by L था ना, उसको आई बाई एल मान लेते हैं बस शॉर्ट में, कि four E I by L बराबर क्या होता है, आई वाले, आई बाई एल, सिंप्लिसिटी के लिए, ठीक है ना। और उसको अपन क्या बोलते हैं, के। तो four E I by L calculate ना करके फार एंड फिक्स वाले केस में हम केवल क्या कैलकुलेट करेंगे, आई बाई एल। उस आई बाई एल को अपन क्या बोलते हैं, रिलेटिव स्टिफनेस। रिलेटिव है भाई, इसके रिलेटिव है, मतलब अपन इसको ना ज्ञात करके ये ज्ञात कर लेते हैं और मानते हैं कि भाई हाँ ये वही चीज़ है। तो जब आप फोर ई आई बाई एल को आई बाई एल मान रहे हो तो three E I by L को क्या मानोगे, three by four I by L. भाई four E I by L को आई बाई एल मान रहे हो तो ई आई बाई एल को क्या मान रहे हो, आई बाई एल, चार को नीचे भेज देंगे अपन, तो थ्री ई आई बाई एल को क्या मानोगे, इसको तीन से गुणा कर देंगे, तो three by four I by L. कुल मिलाकर के बात इतनी सी है कि जो हमारा ये रिलेटिव स्टिफनेस होता है के, वो फार एंड फिक्स वाले केस में तो होता है आई बाई एल, और फार एंड हिंज वाले केस में होता है three by four I by L. ठीक है, तो इसका यूज़ कहाँ पर करते हैं, क्यों करते हैं, इसका यूज़ करते हैं अपन सिंप्लिसिटी के लिए, ठीक है ना, कैलकुलेशन को इजी करने के लिए। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, यह कॉमा रिलेटिव स्टिफनेस की, सॉरी सॉरी स्टिफनेस फैक्टर की, <clears throat> यह स्टिफनेस फैक्टर की रिलेटिव वैल्यू को दर्शाता है, ठीक है ना। इसका यूज कैलकुलेशन को सिंपल बनाने में किया जाता है। तो ये अपनी चीज़ हो चुकी है भाई। यह स्टिफनेस फैक्टर की रिलेटिव वैल्यू दर्शाता है, इसका यूज़ कैलकुलेशन को सिंपल बनाने में किया जाता है। तो ये अपने कुछ, अ, चारों पॉइंट थे। अब अपन देखते हैं क्या डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर क्या होता है। तो चार टर्म तो ये हो गई। अब मैं इसे मिटाता हूँ भाई, मैं इसे मिटाता हूँ, आप इसे उतार लीजिए। पांचवा आता है हमारा क्या, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर क्या होता है, अपन क्या ज्ञात करेंगे, जैसे ये जॉइंट है, इस जॉइंट पर एक दो तीन, ये ओ मान लो O A B C, O A O B O C, तीन मेंबर हो गए। ये तीन मेंबर जो हैं, यहाँ पर कोई मोमेंट लग रहा है, कितना लग रहा है, दस किलो न्यूटन मीटर। तो दस किलो न्यूटन मीटर इस जॉइंट पर लग रहा है, तो इसका कितना पार्ट तो ओ ए मेंबर में जाता है दस किलो न्यूटन मीटर का, कितना ओ बी में जा रहा है, कितना ओ सी में जा रहा है, ये कौन बताएगा, ये बताता है डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। कैसे ज्ञात करते हैं इसको, ज्ञात करने के लिए अपन को इन सभी मेंबर का ओ ए ओ बी ओ सी का क्या ज्ञात करना पड़ेगा अपन को, के, के अपन पढ़ चुके हैं, अगर ये फार एंड हिंज है तो आई बाई एल, तो इनकी सबकी अपन को आई और एल पता होगी। और अगर सॉरी हिंज है तो three by four I by L, fix है तो आई बाई एल। तो इस तरह से अपन इन तीनों मेंबर का के निकाल लेंगे, मतलब के वन, के टू, के थ्री निकाल लिया, तीनों को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, समेशन के आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ये अपन तीनों को जोड़ दिया, इस मेंबर का के वन था, के टू, के थ्री। अब मुझे ज्ञात करना है कि इस वाले मेंबर में कितना पार्ट जा रहा है, तो कैसे याद करूंगा, इस वाले मेंबर का डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर देखो अपन। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का मतलब क्या है कि इसको मैं किससे गुणा करूं, कि किस फैक्टर से गुणा करूं, किस गुणांक से गुणा करूं कि मेरे को इस वाले मेंबर में जा रहे मोमेंट की वैल्यू पता चल जाए। तो मैं क्या करूंगा, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कैसे ज्ञात करूंगा, इस वाले मेंबर का, ओ ए मेंबर का जो के है कितना है, के वन, अपॉन में क्या कर दूंगा, समेशन के, जो अपना तीनों का योग था वो, तो वो हो गया डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। ये डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर किसका है, ओ ए का। ओ बी का क्या आएगा, distribution factor K two upon summation K, और ओ सी का आएगा distribution factor K three upon summation K. तो इन तीनों के अपने क्या आ जाएंगे, अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, ठीक है। तो इन तीनों के डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर आ गए हमारे अलग अलग, इसका अलग आ गया, इसका अलग आ गया और इसका अलग आ गया। तो मान लीजिए K one, K two, K three, इस केस में तीनों देखो हिंज्ड हैं, तीनों की वैल्यू एल है, तीनों की आई है, तो K one, K two, K three की वैल्यू कितनी होगी, मान लो वन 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 है, ठीक है। इन तीनों की वैल्यू वन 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 है, तो समेशन के कितना हो गया, तीन हो गया। तो जब आप इससे ज्ञात करोगे तो एक बट्टे तीन, एक बट्टे तीन, एक बट्टे तीन, ठीक है, ये वैल्यू आ गई इसकी। तो इस वाले मेंबर का, ओ ए मेंबर का डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कितना है, एक बट्टे तीन। मतलब जो मोमेंट है उसको अगर मैं एक बट्टे तीन से गुणा कर दूंगा तो इस वाले मेंबर में जा रहे मोमेंट की वैल्यू पता चल जाएगी। तो दस को आप एक बट्टे तीन से गुणा करो, तीन पॉइंट तैंतीस, तो ओ ए में कितना जा रहा है, तीन पॉइंट तैंतीस। ऐसे ही ओ बी में भी भाई तीनों का सेम है, ओ बी में भी तीन पॉइंट तैंतीस, इसमें भी तीन पॉइंट तैंतीस, तीनों को जोड़ो तो तीन पॉइंट तैंतीस, तीन पॉइंट तैंतीस, तीन पॉइंट दस बैठ गया ना। तो कुल मिला के अपन ने क्या ज्ञात कर लिया, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर की सहायता से कि हर मेंबर में कितना कितना मोमेंट जा रहा है। और डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कैसे ज्ञात करते हैं अपन, रिलेटिव स्टिफनेस की सहायता से। और रिलेटिव स्टिफनेस अपन पढ़ चुके हैं, आई बाई एल होती है। और ये तो मैंने सिंपल एग्जांपल दिया, हो सकता है यहाँ पर हिंज हो और आई की जगह आई हो और एल लेंथ हो इसकी टू एल, यहाँ पर आई हो टू आई और लेंथ हो थ्री एल, आई हो थ्री आई लेंथ हो टू एल, कुछ भी हो सकता है, तो वैल्यू चेंज होती है। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का जो योग आएगा वो हमेशा क्या आएगा, वन आएगा। वन ही तो आएगा भाई, टोटल एक का ही तो डिस्ट्रीब्यूट होगा पार्ट इसके अंदर, एक का कुछ हिस्सा इसमें जाएगा, कुछ इसमें, कुछ इसमें, तो वो कितनी वैल्यू आती है इसकी, वन आएगी हमेशा। और डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर को हम हमेशा रिजिड जॉइंट पर ही कैलकुलेट करेंगे, कभी भी हिंज जॉइंट पर कैलकुलेट नहीं करेंगे। हिंज जॉइंट पर मोमेंट नहीं होता है, इसलिए वहाँ पर मोमेंट होगा ही नहीं तो मोमेंट डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। अब इसके बारे में अपन लिखते हैं एक दो लाइन, फिर एक क्वेश्चन भी करेंगे अपन अच्छा सा, जिसमें सारे के सारे मैं कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर दूंगा फिर से। पहले इसके बारे में लिखते हैं अपन।
यह वो फैक्टर होता है जिसकी सहायता से किसी जॉइंट पर लगे मोमेंट्स को उस जॉइंट पर अटैच्ड मेंबर में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। कैसे याद करेंगे? ऐसे याद करेंगे। अब इसके नीचे अपन नोट लिखते हैं, ए लिखते हैं, नोट नंबर ए क्या है कि डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का किसी जॉइंट पर डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का योग क्या होगा, वन होगा। पहले तो लिखते हैं अपन क्या, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर को हमेशा रिजिड जॉइंट पर ज्ञात किया जाता है। और दूसरा क्या है, किसी जॉइंट पर डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का योग कितना होता है, वन होता है। ठीक है ना। तो ये अपनी सारी बात थी डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर से रिलेटेड। अब अपन एक काम करते हैं, पहले पहले तो मैं जितने भी अपने पॉइंट पड़े हैं चारों पांचों, उनको मैं एक टेबुलेटेड फॉर्म में लिख देता हूँ कंडीशन के अकॉर्डिंग। उसके बाद फिर अपन एक न्यूमेरिकल कर लेंगे, क्वेश्चन कर लेंगे, इनके यूज़ क्या होते हैं, जिसमें मैं चारों पांचों पॉइंट को कवर करवा दूंगा। तो पहले मैं टेबल उतारता हूँ, इसमें मिटाता हूँ भाई।
देखिए भाई, अपने यही तो केसेस थे। पहला केस फार एंड फिक्स्ड, जब फार एंड फिक्स होता है तो ये हमने अप्लाइड मोमेंट है एम, उसके कारण कितना मोमेंट पहुँचता है एम बाई टू, और डायरेक्शन क्या रहती है सेम, ऐसे लगाया तो उसी डायरेक्शन में, इसलिए कैरी ओवर मोमेंट क्या होता है हमारा एम बाई टू, ठीक है। और इस केस में हमारा कैरी ओवर फैक्टर कितना हो गया, हाफ हो गया, बस ये पार्ट ही तो होता कितना हो गया हाफ, आपने जितना लगाया है उसका हाफ पहुँचता है वहाँ पे। अगर हम बात करें स्टिफनेस फैक्टर की तो वो होता है इस केस में four E I by L, और हमारा रिलेटिव स्टिफनेस होती है आई बाई एल। ये चीज़ तो पढ़ी थी हमने। अब बात करते हैं हम किसकी, फार एंड हिंज की। तो हिंज वाले केस में आपने एम लगाया तो वहाँ पर कितना पहुँचा जीरो, तो कैरी ओवर फैक्टर भी क्या हुआ जीरो। लेकिन हमारा ये जीरो थोड़ी होगा, ये तो किसको बता रहा है स्टिफनेस फैक्टर कि आपने कितना मोमेंट चाहिए यूनिट रोटेशन के लिए, तो कितना चाहिए three E I by L. और अगर आप बात करते हो इसकी तो ये क्या होगा three by four I by L, ठीक है ना। अब अगर हम बात करते हैं कैंटिलीवर की, तो कैंटिलीवर में आपने एम मोमेंट यहाँ पर लगाया तो उसके कारण वहाँ पर कितना पहुँचा, एम ही पहुँचेगा। लेकिन अगर आप दिखाओगे तो ऐसे दिखाओगे, डायरेक्शन दिखा दी मैंने, ये डायरेक्शन है, इसके अपोजिट है देख लो, अपोजिट तो ऐसे दिखाएँगे, लेकिन मोमेंट क्या लिखा हमने एम का एम। अगर आप यहाँ लिखना चाह रहे हो तो आप एम ना लिख के माइनस एम लिखोगे और ये माइनस वन, उनकी कोई वैल्यू गिवन, ठीक है ना। तो ये अपनी बात हो चुकी है कंप्लीट। तो ये सारी सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा था उसको अपन ने टेबुलेटेड फॉर्म के अंदर लिख ली है। अब अगर अपन बात करते हैं इसके बाद में किस चीज़ की, एक अपन क्वेश्चन करके देखते हैं कि, आ, उसके अंदर अपन ये चारों पॉइंट को कवर करेंगे, क्योंकि अभी तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर रह गया ना, तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का यूज़ क्या होता है, तो मैं एक क्वेश्चन लिखता हूँ, उस क्वेश्चन को करते हैं, फिर अपन समझेंगे उन सारी चीज़ों को। मैं इसे मिटा देता हूँ भाई, आप इसको उतार लो। जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ ना आपको, ये पहला पहला स्टेप होता है हमारे किस चीज़ का, हमारे क्वेश्चन का पहला स्टेप होता है जब हम करते हैं क्वेश्चन किससे, मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड से। सबसे पहला स्टेप हम यही फॉलो करते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको ये वाला स्टेप तो करवा देता हूँ जिससे अपन को ये चारों चीज़ें क्लियर हो जाए, लेकिन इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आता है आपके, ये केवल समझाने के पर्पज़ से है। हालाँकि मैं आपको वो भी करवाऊंगा क्वेश्चन आते कैसे हैं, वो भी एक क्वेश्चन करवा दूंगा। तो पहले तो अपन लिखते हैं question, calculate fixed end moment at point A of the frame shown in figure. अब देखिए भाई, हम बात करते हैं इसमें, ये आपको क्वेश्चन दे दिया और अब वो इस क्वेश्चन में आपसे ये कह रहा है कि इसमें आप ए, ये जो ए पॉइंट है इस पॉइंट पर फिक्स्ड एंड मोमेंट बता दो। अब भाई इसमें लोड तो यहाँ लग रहा है पाँच किलोन्यूटन, इस लोड के कारण यहाँ पर कुछ ना कुछ मोमेंट तो आएगा क्योंकि ये फिक्स्ड एंड है। तो फिक्स्ड एंड है तो कितना मोमेंट आएगा हम कैसे ज्ञात करें? तो इसको ज्ञात करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मेरे को इतना तो मालूम है कि यहाँ पर लोड लग रहा है पाँच और डिस्टेंस है परपेंडिकुलर दो मीटर। इसका मतलब इस वाले जॉइंट पर मोमेंट कितना लग रहा है, पाँच दूनी दस, और कैसा लग रहा है ऐसा। ठीक है भाई, इस तरीके का मोमेंट लग रहा है इस वाले जॉइंट पर। जब ये मोमेंट ऐसा लग रहा है, क्लॉकवाइज मोमेंट लग रहा है कितना, दस किलो न्यूटन मीटर, तो उस मोमेंट का मेरे को ये पता चल जाए बस कि कितना पार्ट इसमें जा रहा है ओ ए में, कितना ओ सी में और कितना ओ बी में। जब मुझे ये पता चल जाएगा ना कि ओ ए में कितना पार्ट जा रहा है, मान लो ये जो दस लग रहा है, दस में से तीन किलो न्यूटन इसमें जा रहा है, किसमें जा रहा है तीन किलो न्यूटन, ये जो आपको दिख रहा है ओ ए, ओ ए में कितना जा रहा है तीन किलो न्यूटन, ठीक है, कितना जा रहा है तीन किलो न्यूटन मीटर ओ ए में जा रहा है। तो मुझे मालूम है कि इस केस में अगर आप अप्लाइड तीन है तो यहाँ पर कितना पहुँचता है उसका हाफ, मतलब डेढ़ किलो न्यूटन मीटर, तो अपना आंसर निकल जाएगा। तो मैं कैसे, ये क्या चीज़ थी, ये थी कैरी ओवर मोमेंट, और ये क्या, ये कैसे पता चला था डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर से। और डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कैसे पता चलेगा मेरे को, के अपॉन समेशन के, मतलब रिलेटिव स्टिफनेस से। कुल मिलाकर के वो पांचों पॉइंट इसके अंदर कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं क्या निकालूं, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकालूं, तब जाकर के मैं बाकी चीज़ें कैलकुलेट कर पाऊंगा, ठीक है ना। तो भाई इसका सॉल्यूशन, इसको मैं ऐसे दिखा सकता हूं।
कि भाई ये जो जॉइंट है इसको ऐसे ना दिखा के मैं ऐसे दिखा सकता हूँ, बिल्कुल दिखा सकता हूँ। दोनों का मतलब तो एक ही है भाई कि इस वाले पर लोड लग रहा है पाँच, दो इसकी डिस्टेंस मिल गई तो कितना मोमेंट हो गया, दस किलोमीटर मीटर। और कैसा मोमेंट हो गया ये, क्लॉकवाइज। ऐसे मैं इसको दिखा सकता हूँ। अब मैं पहले तो क्या याद करूँ, इन तीनों तीनों मेंबर का डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कितना है। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर से मेरे को पता चलेगा कि इस मेंबर में कितना मोमेंट जा रहा है, इसमें कितना जा रहा है, इसमें कितना जा रहा है। तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर ज्ञात करते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे, तो मैं टेबल बनाता हूँ पहले। देखो भाई आप टेबल इसके नीचे बनाओगे, लेकिन मैं इसको टेबल को यहाँ बना देता हूँ। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर जॉइंट मेंबर के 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 बाद अपन क्या देखेंगे इसके अंदर, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। वो क्या होता है, के अपॉन समेशन के, यही तो होता है। तो देखो इसके अंदर हमारे जॉइंट कौन सा है, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर हमेशा जॉइंट पर देखते हैं। जॉइंट है हमारा ओ, मेंबर कौन कौन से हैं, ओ ए, ओ बी और ओ सी, ओ ए, ओ बी और ओ सी। तो तीनों मेंबर का मेरे को डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकालना। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कब निकलेगा, जब मेरे को तीनों का के और, तो के कैसे ज्ञात करूं, ओ ए का के निकालो। ओ ए कौन सा है, ओ ए ये है, इसका अपन को क्या निकालना है, के। तो के क्या होता है, जब फार एंड क्या है, फिक्स, फिक्स के लिए होता है आई बाई एल। यहाँ पर आई कितना है, टू आई के बराबर है, और एल कितना है, एल के बराबर है। तो यहाँ पर मेरा क्या होता है, फार एंड फिक्स केस में आई बाई एल होता है, और इस केस में आई की वैल्यू टू आई दे रखी है, एल की वैल्यू एल दे रखी है। तो मेरा आई बाई एल कितना हो गया, टू आई। तो यहाँ पर इस वाले केस में के की वैल्यू क्या होगी, टू आई बाई एल। भाई आई की वैल्यू कुछ भी दे सकता है वो, उसने टू आई दे रखा है तो वहाँ पर हम आई की जगह क्या पुट करेंगे, टू आई। थ्री आई दे रखा है तो थ्री आई, कुछ भी हो सकता है। एल की जगह टू एल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इस वाले केस में ओ ए का के कितना हो गया हमारा, ये हो गया। ओ बी का देखते हैं, ओ बी भी क्या है हमारा, फार एंड फिक्स है। ओ बी में भी बी क्या है हमारा, फार एंड फिक्स है। तो फार एंड फिक्स केस में क्या होता है हमारा, आई बाई एल होता है। और यहाँ पर आई कितना है, टू आई।
और एल कितना है? टू एल। आई से आई कट, टू से टू कट गया तो क्या बचा? फिर से वही बच गया आई बाई एल। तो इसका कितना हो गया हमारा? आई बाई एल हो गया। अगर हम बात करें किसकी? ओ सी की, तो ओ सी, सी क्या है? फार एंड हिंज है, तो हिंज वाले केस में तो भैया तीन बटे चार आता है। क्या आता है? तीन बटे चार आई बाई एल। और यहाँ पर आपको पता है आई क्या है? आई है, और एल क्या है? एल ही है, तो मतलब हमारा ये का ये रहेगा एज it is. ये वाली बातें हो गई क्लियर, ठीक है। अब बात करते हैं इन तीनों को हम जोड़ देते हैं, तो समेशन के कितना हो गया? समेशन के क्या होता है इन तीनों का योग? तो ये हो गया मेरा दो I I by L plus I by L, पंद्रह बटे चार आई बाई एल, ये हो गया मेरा समेशन के। अब मुझे डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकालना है, तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर मेरा इस वाले का क्या हो जाएगा? के अपॉन समेशन के। के क्या है इसका? Two I by L upon summation K कितना है? पंद्रह बटे चार आई बाई एल बराबर कितना आ जाएगा? आई बाई एल से आई बाई एल कैंसिल, पंद्रह चार ऊपर चार दूनी आठ बटे पंद्रह, ठीक है। इसका निकालते हैं ओ बी का, तो ओ बी का क्या है? I by L upon summation K पंद्रह बटे चार आई बाई एल, तो ये आ गया मेरा चार बटे पंद्रह, और ये आ जाएगा मेरा कितना? तीन बटे चार आई बाई एल अपॉन पंद्रह बटे चार आई बाई एल, चार से चार कैंसिल, तो एक तरह से ये आ गया अपना तीन बटे पंद्रह, ठीक है भाई। और अपनी संतुष्टि के लिए मैं इन तीनों को जोड़ रहा हूँ, समेशन डी एफ करके देख रहा हूँ, तो वो कितना आया मेरा? आठ बटे पंद्रह प्लस चार बटे पंद्रह प्लस तीन बटे पंद्रह बराबर आठ और चार बारह और तीन पंद्रह बटे पंद्रह बराबर एक। इसका मतलब मेरा डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर जो मैंने कैलकुलेट किया है वो बिल्कुल सही कैलकुलेट किया है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर की वैल्यू किसी जॉइंट पर कितनी होनी चाहिए? वन होनी चाहिए। तो वन का मतलब ये है कि अगर इस पर एक किलोन्यूटन मीटर मोमेंट लगता तो उसका आठ बटे पंद्रह भाग तो जा रहा है ओ ए में, ठीक है, और चार बटे पंद्रह ओ बी में और तीन बटे पंद्रह ओ सी में, यही तो है उसका अर्थ। तो डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर मैं निकाल चुका हूँ और उनका यूज़ क्या है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ कि अब मैं डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर से मेरे को ये पता चल चुका है कि ओ ए में कितना मोमेंट जा रहा है। तो जितना भी मोमेंट लग रहा है ना यहाँ पर, उसका आठ बटे पंद्रह भाग तो जा रहा है किसमें? ए में, मतलब एम मोमेंट लग रहा है यहाँ पे, तो M into eight by fifteen कर दूंगा, इतना जाएगा ओ ए में, और इसका चार बटे पंद्रह जाएगा ओ बी में और ओ सी में जाएगा तीन बटे पंद्रह।
सिंपल सी बात। अब मैं इसको ये तीनों तीनों मोमेंट निकाल लूँगा कि इनमें इसको मैं दर्शाता हूँ अब। तो आप इसको उतार लो, फिर मैं इसे मिटाता हूँ। इसमें जा रहा है कितना, आठ बटे पंद्रह, ओ बी में चार बटे पंद्रह, उसमें तीन बटे पंद्रह, ठीक है। मैं इसे मिटा रहा हूँ भाई, ठीक है ना। तो भाई अब इस डायग्राम को मैं कैसे दिखा सकता हूँ और कैसे तोड़ सकता हूँ, मैं इस डायग्राम को इस प्रकार तोड़ सकता हूँ। देखो इस डायग्राम को मैं ऐसे तोड़ सकता हूँ कि देखो ये जो मेरा दस लग रहा था, ठीक है, दस का मैंने तोड़ दिया, दस का आठ बटे पंद्रह भाग तो इसमें जा रहा है, तो इस मोमेंट की वैल्यू कितनी हो गई, देखो तीनों की डायरेक्शन ये क्लॉकवाइज थी ना, तो ये भी क्लॉकवाइज है, ये भी क्लॉकवाइज जाएगा इसमें, इसमें भी क्लॉकवाइज मोमेंट जाएगा। तो इसमें क्लॉकवाइज गया तो कितना गया, आठ बटे पंद्रह भाग, दस का आठ बटे, तो दस का आठ बटे पंद्रह करेंगे तो कितना आ गया अपना ये अस्सी बटे पंद्रह आ गया। तो जो भी वैल्यू आएगी इसकी पाँच से अपन काट लेते हैं तीन, और ये आ गया सोलह बटे तीन, मतलब ये लगभग बैठेगा दो बटे तीन, दो तिहाई सोलह, पाँच पॉइंट तैंतीस, ठीक है ना। तो ये कितना, कितनी वैल्यू आ गई इसकी हमारी, ये वैल्यू आ गई पाँच पॉइंट तैंतीस किलो न्यूटन मीटर। भाई ये वैल्यू पाँच पॉइंट तैंतीस आ गई ना। तो कुल मिलाकर के इसमें कितना भाग जा रहा है, इसमें जा रहा है पाँच पॉइंट तैंतीस किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। मैं इसको पाँच पॉइंट तैंतीस ना लिख के अस्सी बटे पंद्रह ही लिख लेते हैं अपन एक बार, ठीक है ना। अपन इसको क्या लिख लेते हैं कि इसमें जो भाग जा रहा है वो कितना जा रहा है, अस्सी बटे पंद्रह, ठीक है। तो इस अस्सी बटे पंद्रह का, तो अब मुझे ये पता चल चुका है कि इस वाले एंड पर अगर अस्सी बटे पंद्रह है तो इसका फिक्स्ड एंड पर कितना पार्ट जाता है, यहाँ पर जाता है भैया एक बटे दो भाग। ये कौन बताता है, कैरी ओवर फैक्टर, ठीक है। तो कितना मोमेंट पहुंचता है यहाँ पे, हाफ पहुंचता है। इसकी डायरेक्शन क्या होगी, तो ये देखो ये लग रहा है ऐसे, मतलब ये देखो आप टिप टिप ये नीचे जा रही है, एंड पर देखेंगे तो टिप कैसे जा रही है, क्लॉकवाइज नीचे, तो ये नीचे जाएगा, तो नीचे जाने पर ये वो वाला केस है कौन सा वाला केस है ये? हिंज वाला केस है। हिंज के रूप में दिखाएंगे, कैंटिलीवर नहीं है तो मैंने दिखा रखा है आपको, हिंज के रूप में ही दिखाना होगा। तो जिस डायरेक्शन में ये है उसी डायरेक्शन में ये वाला मोमेंट मेरा डेवलप होगा और इसकी जो वैल्यू आएगी अपनी वो कितनी आएगी, इसका हाफ, हाफ मतलब अस्सी बटे पंद्रह का हाफ, तो चालीस बटे पंद्रह, ठीक है ना। तो चालीस बटे पंद्रह मोमेंट मेरा यहाँ पर डेवलप होगा। तो ए पर एम ए कितना हो गया, अस्सी बटे पंद्रह बटे दो, या बोला जाए ये पूरी पूरी थीम थी जो मैंने आपको कंप्लीट बताई है कि किस तरह से हम ज्ञात करते हैं मोमेंट्स को। सारी चीज़ों का यूज़ हमने देख लिया। ये तो भैया पहला स्टेप था मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड का। जब कन्वेंशनल आते हैं तो सबसे पहले अपन ये करना पड़ता है, इसको करने के बाद अपन क्वेश्चन स्टार्ट होता है। तो ये तो दो मिनट का खेल होना चाहिए कन्वेंशन में। एक बार मोटा सा रिवाइज कर देते हैं अपन। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकालना है। मुझे क्या ज्ञात करना है, इस वाले एंड पर कितना मूवमेंट होगा। तो मैंने क्या अप्रोच लगाई कि इस जॉइंट पर दस किलोमीटर मीटर लग रहा है, अगर मुझे ये पता चल जाए कि इस दस किलोमीटर मीटर का कितना भाग ओ ए में जा रहा है तो उसका हाफ यहाँ पर पहुँचता है, तो मैं ज्ञात कर लूँगा। तो कुल मिला के मुझे ये ज्ञात करना है कि दस किलोमीटर मीटर का कितना भाग इसमें जा रहा है। उसके लिए मैं किसका यूज़ करूँगा, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का। सबसे पहले मैंने डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर निकाला और डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के लिए मेरे को के निकालना होगा। तो के मैंने जॉइंट का लिखा, जॉइंट के बाद मेंबर, हर एक मेंबर का के लिखा, उन तीनों का के जोड़ दिया तो समेशन के आया, और के अपॉन समेशन के करके मैं प्रत्येक मेंबर की क्या निकाल चुका हूँ, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर। वहां से मुझे पता चला कि इस मेंबर का डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर है आठ बटे पंद्रह, इसका तीन बटे पंद्रह, इसका चार बटे पंद्रह। मतलब जितना मोमेंट लग रहा है उसका आठ बटे पंद्रह भाग इसमें जाएगा, मतलब दस गुणा आठ बटे पंद्रह करेंगे तो कितना है अस्सी बटे पंद्रह। तो इसमें कितना जाएगा अस्सी बटे पंद्रह। तो अस्सी बटे पंद्रह इसमें मोमेंट लग रहा है तो अस्सी बटे पंद्रह का कितना भाग पहुंचेगा यहाँ पे, हाफ। ये कौन बताता है, कैरी ओवर मोमेंट या कैरी ओवर फैक्टर। ऐसे मेरे को पता चला कि इस वाले एंड पर मोमेंट की वैल्यू कितनी है, चालीस बटे पंद्रह किलोमीटर मीटर। इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन इस क्वेश्चन का पार्ट आ सकता है। कैसे आ सकता है वो मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करवाता हूँ। तो ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मैं इसे मिटाता हूँ। क्वेश्चन नंबर टू करते हैं अपन। Calculate fixed end moment of the beam shown in figure.
ये क्वेश्चन दे दिया, अब उसमें कह रहा फिक्स्ड एंड मोमेंट निकालो, तो फिक्स्ड एंड तो केवल एक ही है ये। इस एंड पर कितना मोमेंट लगेगा ये मुझे ये ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करूंगा मुझे समझ ही नहीं आ रहा, कैसे ज्ञात करें, लोड दे रखा है वहाँ पे, किस तरह से कौन सी अप्रोच लगाऊं। कुछ नहीं, मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड मेरे को मालूम है। इस क्वेश्चन को क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, देखो ये दो किलोमीटर लग रहा है, ये डिस्टेंस दो मीटर, दो दूनी चार, चार का मोमेंट लग रहा है, ये चार किलो न्यूटन मीटर का मोमेंट लग रहा है बी जॉइंट पर, ये मेरे को मालूम है। तो यहाँ पर अप्लाइड कितना है, ये क्या है, ये मेरा, ये तो है भैया अप्लाइड, मालूम है मेरे को, दे रखा है क्वेश्चन में। और मुझे मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड क्या कहता है, जितना आप लगाते हो फार एंड फिक्स है तो उसका कितना पहुंचता है उस पर, हाफ पहुंचता है। इसका कितना पहुंचेगा, इस अप्लाइड का हाफ पहुंचेगा। हाफ का मतलब कितना हो गया, दो किलो न्यूटन मीटर। इसकी डायरेक्शन क्या होगी हमारी, जो इसकी डायरेक्शन है वही same direction, two kilo newton metre. कितना टाइम लगा बताओ ईमानदारी से, पेन भी यूज़ नहीं करना पड़ा, विद इन फाइव सेकेंड्स मैंने ज्ञात कर लिया। अरे भाई दो दूनी चार, चार लग रहा है, चार का हाफ पहुंच गया दो, तुरंत आंसर। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, ठीक है ना, कि कितना मोमेंट यहाँ पर डेवलप होगा। अगर यहाँ पर ये ऐसा ना दिखा करके, अगर ये यहाँ पर कैसा दिखा देता, हिंज दिखा देता, तो यहाँ पर कितना मोमेंट पहुँचता, जीरो न्यूटन, तो हिंज में तो पहुँचता ही नहीं है। और अगर ये क्वेश्चन हमारा कैंटिलीवर का होता, ऐसे करके सिंपली चार किलो न्यूटन मीटर दिखाता, तो कितना पहुंचता, पूरा पूरा पहुंच जाता। बस डायरेक्शन क्या होती है, अपोजिट। ऑप्शन अगर ए बी सी डी मिलते हैं ऐसे तो हम लिखते हैं माइनस चार किलो न्यूटन मीटर वाला, ठीक है ना। इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो ये भी अपना सिंपल था, ये बात क्लियर हो गई। तो भाई ये अपने कुछ जो स्टार्टिंग थी मोमेंट डिस्ट्रीब्यूशन मेथड वो मैंने आपको बता दी। अब अपन fixed end moment standard cases के फिक्स्ड एंड मोमेंट लिखेंगे, क्योंकि फिक्स्ड एंड बीम के जो फिक्स्ड बीम होती है ना उसके फिक्स्ड एंड मोमेंट कई बार डायरेक्टली पूछते हैं, जैसे अपन को आ, कुछ क्वेश्चंस में डिफ्लेक्शंस होता है वो स्टैंडर्ड अपन को याद रखने होते हैं, बेंडिंग मोमेंट याद, याद रखना होता है, ऐसे ही आपको फिक्स्ड एंड मोमेंट भी याद रखने होंगे। तो वो सारे सारे फिक्स्ड एंड मोमेंट मैं आपको लिखवा देता हूँ, उसके बाद फिर अपन स्लोप डिफ्लेक्शन इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, फिर स्वे एनालिसिस करेंगे, ठीक है ना, वो करेंगे अपन नेक्स्ट लेक्चर में। तो इस वाले लेक्चर में इतना काफ़ी है। Thank you so much.